Hey everyone, welcome to Gyan ka Basta. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MJP Rohilkhand university के एमएससी जूलॉजी के सिलेबस के बारे में, जो कि New Syllabus है और ये New Syllabus सेशन 2023 के एग्ज़ाम के लिए लागू किया गया है, जो कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी या नई शिक्षा नीति के अकॉर्डिंग चेंज किया गया है। तो इस तरह से आपके एमएससी जूलॉजी का सिलेबस अब बदल दिया गया है। तो आपको अपने इस चेंज हुए सिलेबस के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के थ्रू हम आपको प्रोवाइड करने वाले हैं, तो इस वीडियो में अंत तक बने रहें। जैसा कि आपको पता होगा, न्यू एजुकेशन पॉलिसी ने आपके इस सिलेबस को सेशन 2020 में ही चेंज कर दिया था, बट इसका जो इम्प्लीमेंटेशन है, यानी कि इसे जो लागू करने की बात थी, वो सेशन 2023 के एग्ज़ाम के लिए अब कर दी गई है और आगे भी इसी पैटर्न को और इस बदले हुए सिलेबस को फॉलो किया जाएगा और इसी चेंज हुए पाठ्यक्रम से ही आपको अपने एग्ज़ाम में क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से आपको अपने इस पूरे सिलेबस के बारे में फुल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के थ्रू मिलने वाली है। तो अगर आप Mahatma Jyotiba Phule Rohilkhand university के स्टूडेंट हैं और आपका जो कोर्स है वो एमएससी जूलॉजी सब्जेक्ट से है, तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। वीडियो में अंत तक बने रहें। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, आपको इस वीडियो के थ्रू आपके सिलेबस का पीडीएफ फॉर्म भी मिल जाएगा, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप चाहें तो इसे इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं या इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं आपके सामने Mahatma Jyotiba Phule Rohilkhand university के एमएससी जूलॉजी के सेमेस्टर 9th, जिसे हम थर्ड सेमेस्टर भी कह सकते हैं, का सिलेबस डिस्कस किया जा रहा है। इस सेमेस्टर थर्ड को यूनिवर्सिटी के द्वारा सेमेस्टर 9th कंसीडर किया गया है और उसके पीछे क्या रीज़न है वो मैं बता दूं कि कोई भी स्टूडेंट जो एमएससी में एडमिशन लेगा उसने पहले अपना बीएससी पास आउट किया होगा। बीएससी जो कि 3 इयर्स का कोर्स होता है। तो कोई भी स्टूडेंट जिसने बीएससी क्लियर होगा किया होगा उसने थ्री इयर्स इसकी पढ़ाई की होगी। चूँकि अब बीएससी एंड एमएससी यानी कि ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन के कोर्सेज़ को अब सेमेस्टर प्रणाली में चेंज कर दिया गया है, तो इस तरह से तीन साल यानी कि स्टूडेंट ने हर छः महीने के अंतराल पर अपने सेमेस्टर एग्ज़ाम्स दिए होंगे। तो इस तरह से जब उसने सेमेस्टर एग्ज़ाम दिए होंगे तो इस बीएससी कोर्स के दौरान स्टूडेंट ने टोटल छः सेमेस्टर के एग्ज़ाम क्लियर किए होंगे। तो इस तरह से जब वो बीएससी पास आउट करके एमएससी में एडमिशन लेगा तो उसका जो फर्स्ट सेमेस्टर होगा वो बीएससी के छः सेमेस्टर के बाद एमएससी का फर्स्ट सेमेस्टर सातवां सेमेस्टर कंसीडर किया जाएगा। और इसी तरह से एमएससी के इस दो वर्ष के कोर्स में टोटल चार सेमेस्टर एग्ज़ाम स्टूडेंट को देने होंगे। तो इस तरह से चार सेमेस्टर में आपको कितने पेपर देने हैं, पेपर का पैटर्न क्या होगा, ये सारी बातें इस वीडियो के थ्रू हम आपको बताने वाले हैं। तो चार सेमेस्टर में आपके फर्स्ट सेमेस्टर का जो सिलेबस है उसको मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया है, इसकी वीडियो आपको मिल जाएगी। और सेकंड सेमेस्टर का भी सिलेबस डिस्कस कर दिया गया है, उसकी भी वीडियो अपलोड कर दी गई है। और इस वीडियो के थ्रू हम सेमेस्टर थर्ड या सेमेस्टर 9th के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो चूँकि यहाँ पर first, second, third and fourth semester इसे कंसीडर किया जाना चाहिए, बट यूनिवर्सिटी के द्वारा बीएससी को बेस लेते हुए बीएससी के छः सेमेस्टर के बाद एमएससी के फर्स्ट सेमेस्टर को सेवेंथ सेमेस्टर, सेकंड सेमेस्टर को eighth semester and third semester को ninth semester and last fourth semester को टेंथ सेमेस्टर कंसीडर किया गया है। इस तरह से आपके इस सेमेस्टर एग्जाम को सेवेंथ सेमेस्टर से स्टार्ट करने का जो रीज़न था वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। I hope ये डाउट आपका क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पर आपके एमएससी के फर्स्ट सेमेस्टर को फर्स्ट सेमेस्टर ना बोल करके सेवेंथ सेमेस्टर से क्यों स्टार्ट किया गया है या इसे सेवेंथ क्यों लिखा गया है, इसका रीज़न आपको पता चल गया होगा। तो आइए देख लेते हैं MSc zoology Rohilkhand university के इस 9th semester के सिलेबस को कि इसमें क्या बदलाव किए गए हैं, यह आपको पता चलेगा। आपके full detail syllabus unit wise यहाँ आप देख सकते हैं। सिलेबस बताने से पहले मैं आपको बता दूं आपके सेमेस्टर एग्जाम के बारे में। जैसा कि आप मैंने बताया आपको, आप देख सकते हैं आपका जो फर्स्ट सेमेस्टर है वो है सेमेस्टर सेवेंथ, और फर्स्ट सेमेस्टर में आपको यानी कि सेवेंथ सेमेस्टर में आपको टोटल फोर चार रिटन पेपर देने थे एंड एट्थ सेमेस्टर में भी आपको टोटल चार रिटन पेपर देने थे, जिनके टॉपिक मैंने आपको बता दिए हैं और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट अब हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में आपके थर्ड सेमेस्टर या 9th semester के सिलेबस की। तो 9th semester में आपको टोटल दो पेपर यहाँ देख सकते हैं। फर्स्ट है कॉर्डेटा एंड सेकंड है environmental biology, wild life and toxicology. दो यहाँ पर कोर या आप कह सकते हैं मेन पेपर है। और यहाँ पर भी थर्ड सेमेस्टर में आपको टोटल चार रिटन पेपर यानी कि थ्योरेटिकल पेपर आपको देने होंगे 9th semester में। तो दो पेपर के नाम आपको यहाँ पर दे, दे दिए गए हैं, Chordata and environmental biology, wild life and toxicology. Third paper के लिए आपको यहाँ पर चार टॉपिक दिए गए हैं, जिसमें से आपको कोई एक पेपर इलेक्ट करना है या चूज़ करना है, जो कि आपके कॉलेज के अकॉर्डिंग आपको चूज़ कराया जाएगा। जो भी कोर्स वहाँ पर जो भी टॉपिक अवेलेबल होगा वही टॉपिक आपका हो जाएगा paper third for the semester ninth. देख सकते हैं आप, फर्स्ट टॉपिक यहाँ पर दिया गया है प्रिंसिपल ऑफ इंडोक्राइनोलॉजी, सेकंड है insect taxonomy, morphology and ecology, third है fish biology and genetic resource and fourth है जनरल पैरासिटोलॉजी। तो इस तरह से इन चार टॉपिक्स में से कोई एक टॉपिक आप ऑप्ट करेंगे थर्ड पेपर के लिए। सेम इन्हीं चार टॉपिक को दिया गया है पेपर फोर्थ के लिए। यहाँ आप देख सकते हैं इन चार टॉपिक को। फर्स्ट टॉपिक है बायोलॉजी ऑफ रिप्रोडक्शन, सेकंड है इंसेक्ट फिजियोलॉजी एंड थर्ड है fish ecology, aquaculture and capture fisheries and fourth है बायोलॉजी ऑफ पैरासाइट्स। तो इस तरह से फोर्थ पेपर के लिए भी इन दिए गए चार टॉपिक में से कोई एक टॉपिक आप इलेक्ट करेंगे, चूज करेंगे और वही हो जाएगा आपका paper fourth for the semester ninth of MSc zoology. तो इस तरह से थर्ड सेमेस्टर में आपके चार पेपर कंडक्ट कराए जाएंगे। आइए देख लेते हैं 9th semester के इस सिलेबस को फुल डिटेल में यहाँ पर। तो आप देख सकते हैं फर्स्ट पेपर होगा आपका 9th semester में कॉर्डेटा, और कॉर्डेटा में आपको फर्स्ट यूनिट के अंतर्गत पढ़ना है प्रोटोकॉर्डेट्स एंड पिसीस के बारे में, ये आप देख सकते हैं। नेक्स्ट यूनिट सेकंड के थ्रू पढ़ना है एम्फीबिया के बारे में आपको, थर्ड यूनिट में पढ़ना है रैप्टिलिया के बारे में और इन्हीं यूनिट से आपको क्वेश्चंस एग्जाम में देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट देखिए फोर्थ यूनिट के थ्रू एवीज के बारे में पढ़ना है। लास्ट यूनिट है फिफ्थ यूनिट, जिसमें आपको पढ़ना है मैमेलिया के बारे में। तो इस तरह से 9th semester के फर्स्ट पेपर कॉर्डेटा के लिए ये सिलेबस आपके लिए डिसाइड किया गया था न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत। अब बात करते हैं 9th semester के सेकंड पेपर जो कि है environmental biology, wild life and toxicology के सिलेबस की। तो फर्स्ट यूनिट के थ्रू आपको पढ़ना है इकोसिस्टम के बारे में, जिसका टॉपिक आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर दिखाया गया है। नेक्स्ट देखिए सेकेंड यूनिट के थ्रू पढ़ना है ग्लोबल एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स के बारे में, जिसका टॉपिक ये रहा। नेक्स्ट यूनिट थर्ड से आपको पढ़ना है वाइल्ड लाइफ के बारे में, इन दिए गए टॉपिक्स के थ्रू। नेक्स्ट देखिए फोर्थ यूनिट में पढ़ना है एक्सपोजर ऑफ टॉक्सिकेंट्स, तो इसका टॉपिक आप देख सकते हैं, इन्हीं को आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है। फोर्थ यूनिट के थ्रू ही आपको पढ़ना है टॉक्सिसिटी टेस्ट के बारे में, तो यहाँ पर देख सकते हैं कितने तरह के टेस्ट होते हैं और टेक्निक्स होती हैं, इन्हें आपको कवर करना है। फोर्थ यूनिट से ही पढ़ना है फैक्टर्स अफेक्टिंग टॉक्सिसिटी के बारे में, ये रहे हैं इसके टॉपिक। एंड लास्ट है फिफ्थ यूनिट, जिसमें से आपको प्रिपेयर करना है टॉक्सिक इफेक्ट्स ऑफ जीनोबायोटिक्स के बारे में, और इसका टॉपिक आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है फिफ्थ यूनिट से बायो एक्यूमुलेशन ऑफ जीनोबायोटिक्स, जिसका टॉपिक ये दिया गया है। नेक्स्ट फिफ्थ यूनिट से बायो ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ जीनोबायोटिक्स, इसका टॉपिक आप देखिए। तो इस तरह से ये था MSc 9th semester MJP Rohilkhand university के सेकंड पेपर का सिलेबस। अब जैसा कि आप देख, मैंने बताया वीडियो में पहले कि थर्ड पेपर के लिए आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, जो भी एक टॉपिक आप चूज़ करेंगे वो आपका हो जाएगा थर्ड पेपर 9th semester के लिए। तो अगर आप थर्ड पेपर के लिए चूज़ करते हैं प्रिंसिपल ऑफ इंडोक्राइनोलॉजी, तो आपका जो सिलेबस होगा वो होगा कुछ इस तरह से। फर्स्ट यूनिट में आपको पढ़ना है फंडामेंटल ऑफ इंडोक्राइनोलॉजी, जिसका टॉपिक यहाँ पर आप देख सकते हैं दिया गया है।
नेक्स्ट सेकेंड यूनिट से आपको पढ़ना है हॉर्मोन्स एंड मेटाबॉलिक रेगुलेशन के बारे में, दिए गए टॉपिक को कवर करते हुए। नेक्स्ट देखिए थर्ड यूनिट के थ्रू आपको पढ़ना है इंडोक्राइन रेगुलेटरी मॉलिक्यूल्स के बारे में, इस दिए गए टॉपिक को कवर करते हुए। एंड फोर्थ यूनिट से पढ़ना है न्यूरो इंडोक्राइन इंटीग्रेशन के बारे में। एंड लास्ट यूनिट फिफ्थ से पढ़ना है इंडोक्राइन रेगुलेशन ऑफ होम्योस्टैटिस के बारे में। इस टॉपिक को देखिए। तो इस तरह से अगर आप 9th semester के थर्ड पेपर में चूज करते हैं टॉपिक प्रिंसिपल ऑफ इंडोक्राइनोलॉजी, तो यह था उसके लिए सिलेबस। और अगर आप थर्ड पेपर के लिए चूज करते हैं insect taxonomy, morphology and ecology, जिसे शॉर्ट फॉर्म में इंटेमोलॉजी कहते हैं, इसके लिए आपका सिलेबस होगा फर्स्ट यूनिट में इंसेक्ट टैक्सोनॉमी पर बेस्ड, जिसका टॉपिक आप देखिए ये होगा। नेक्स्ट सेकेंड यूनिट में पढ़ना है इंसेक्ट टैक्सोनॉमी का सेकंड पार्ट, जिसमें दिया गया है किन इंसेक्ट के बारे में आपको पढ़ना है। नेक्स्ट थर्ड यूनिट से पढ़ना है इंसेक्ट के मॉर्फोलॉजी पर बेस्ड टॉपिक, और ये रहा उसका फुल डिटेल। नेक्स्ट देखिए फोर्थ यूनिट के थ्रू आपको पढ़ना है इकोलॉजी के बारे में इंसेक्ट्स के। एंड लास्ट फिफ्थ यूनिट से आपको पढ़ना है biotic factors, association and insect behaviour, parasitism in insect, insect predators, symbiosis, parental care and social life in insects. तो इस तरह से अगर आप इंटेमोलॉजी चूज करते हैं सेमेस्टर 9th के थर्ड पेपर के लिए तो आपका सिलेबस ये रहा। नेक्स्ट अगर आप थर्ड पेपर के लिए ऑप्शन फिशरी बायोलॉजी, जिसे फिश बायोलॉजी या जेनेटिक रिसोर्स भी कहते हैं, चूज करते हैं तो आपका सिलेबस होगा फर्स्ट यूनिट से फिश मॉर्फोलॉजी एंड एनाटॉमी, जिसका सिलेबस ये रहा। नेक्स्ट अगर आप चूज करते हैं फिशरी बायोलॉजी में तो सेकंड यूनिट से होगा आपका फिश फिजियोलॉजी, मछलियों के फिजियोलॉजी पर बेस्ड टॉपिक होगा प्रिपेयर करना। नेक्स्ट यूनिट थर्ड से पढ़ना होगा रिप्रोडक्शन एंड डेवलपमेंट, एंड ये इसके टॉपिक थे। फोर्थ यूनिट से पढ़ना है endocrinology and behaviour of fishes and ये दिए गए टॉपिक हैं। एंड लास्ट है luminescence organ in different fishes. And fifth unit से पढ़ना है फिश जेनेटिक रिसोर्सेज के बारे में। दिए गए टॉपिक को कवर करते हुए आपको ये प्रिपेयर करना है फिशरी बायोलॉजी को सेमेस्टर 9th के थर्ड पेपर के लिए। नेक्स्ट अगर आप थर्ड पेपर में चूज़ करते हैं टॉपिक जनरल पैरासिटोलॉजी, तो आपका सिलेबस कुछ इस तरह से होगा। फर्स्ट यूनिट के थ्रू आपको पढ़ना है प्रोटोजोआ, ट्रेमेटोडा एंड कैस्टोडा के बारे में, animal association and categories, parasitic adaptation. Unit second से आपको पढ़ना है, देख सकते हैं आप टॉपिक यूनिट सेकंड से जो दिया गया है। एंड थर्ड यूनिट के थ्रू पढ़ना है पैरासिटिक प्रोटोजोआ, जिसका टॉपिक आप देखिए दिए गए इन ऑर्गेनल्स के बारे में आपको पढ़ना है। नेक्स्ट फोर्थ यूनिट के थ्रू आपको पढ़ना है ट्रेमेटोडा के बारे में, ट्रेमेटोडा के, वेस्टर्नेमिया के ट्रेमेटोडा। तो इस तरह से ट्रेमेटोडा के तीन ग्रुप्स दिए गए हैं, इसके बारे में आपको पढ़ना है। एंड लास्ट फिफ्थ यूनिट से आपको पढ़ना है कैस्टोडा के बारे में डिटेल स्टडी, दिए गए इन तीन ए बी सी टॉपिक्स पर बेस्ड। तो इस तरह से थर्ड पेपर के लिए चार ऑप्शन और उसके फुल सिलेबस यहाँ पर मैंने बता दिए। नेक्स्ट अगर आप सेमेस्टर 9th के फोर्थ पेपर के लिए टॉपिक चूज़ करते हैं बायोलॉजी ऑफ रिप्रोडक्शन, तो सिलेबस कुछ इस तरह से होगा। फर्स्ट यूनिट में आपको पढ़ना होगा physiology of male and female reproductive axis and इसका सिलेबस आप देखिए ये रहा। नेक्स्ट अगर आप यूनिट सेकंड से पढ़ते हैं रिप्रोडक्टिव साइकिल्स एंड प्रेगनेंसी पर based based syllabus for the paper fourth of semester 9th। Next अगर आप यूनिट थर्ड में देखेंगे तो आपको पढ़ना होगा endocrinology and parturition and lactation, ये टॉपिक को कवर करना है। नेक्स्ट देखिए फोर्थ यूनिट से आपको पढ़ना होगा रिप्रोडक्शन एंड इम्यूनिटी पर बेस्ड सिलेबस, देख सकते हैं सिलेबस आप।
लास्ट है यूनिट फिफ्थ से आपको पढ़ना है सीजनैलिटी इन रिप्रोडक्शन। तो देखिए दिए गए इस टॉपिक को, neuro endocrine regulation of seasonality in reproduction. तो इस तरह से फिफ्थ यूनिट से दिया गया ये सिलेबस था। अगर आप फोर्थ पेपर में चूज करते हैं biology of reproduction paper. Next अगर आप 9th semester में फोर्थ पेपर के लिए टॉपिक चूज करते हैं इंटेमोलॉजी या इंसेक्ट फिजियोलॉजी, तो आपका सिलेबस होगा फर्स्ट यूनिट से डाइजेस्टिव सिस्टम एंड इसका सिलेबस था कुछ इस तरह से। Next circulatory system. Next unit second में आपको पढ़ना है नर्वस सिस्टम के बारे में। नेक्स्ट देखिए सेंस ऑर्गन के बारे में पढ़ना है आपको। नेक्स्ट यूनिट थर्ड से रिस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में दिए गए टॉपिक को कवर करते हुए। नेक्स्ट देखिए थर्ड यूनिट से ही एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में पढ़ना है, इन टॉपिक को कवर करते हुए डिटेल में। एंड फोर्थ यूनिट से पढ़ना है रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में इंसेक्ट्स के। नेक्स्ट फोर्थ यूनिट से ही इंसेक्ट के डेवलपमेंट पर बेस्ड क्वेश्चन होंगे दिए गए सिलेबस के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट है फिफ्थ यूनिट से इंडोक्राइन ग्लैंड्स के बारे में। फिफ्थ यूनिट का ही टॉपिक है फोटोपीरियोडिज्म के बारे में आपको पढ़ना है। तो इस तरह से सेमेस्टर 9th में फोर्थ पेपर के लिए अगर आप इंसेक्ट फिजियोलॉजी चूज करते हैं तो सिलेबस कुछ इस तरह से रहेगा। नेक्स्ट अगर आप 9th semester के फोर्थ पेपर के लिए टॉपिक ऑप्ट करते हैं fish ecology, aquaculture and capture fisheries, तो ये होगा आपका सिलेबस। फर्स्ट यूनिट में आप पढ़ेंगे इकोलॉजी ऑफ फिशेस एंड इसका सिलेबस आप देख सकते हैं। नेक्स्ट सेकेंड यूनिट के थ्रू पढ़ना है पॉन्ड मैनेजमेंट के बारे में, किस तरह से इसका मैनेजमेंट होता है, इसका सिलेबस आप देख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए थर्ड यूनिट में आपको पढ़ना है कैप्चर फिशरीज के बारे में। तो कैप्चर फिशरीज में आप देख सकते हैं आपका टॉपिक कुछ ये दिया गया है। नेक्स्ट देखिए फोर्थ यूनिट में आपको प्रिपेयर करना है एक्वाकल्चर के बारे में, और एक्वाकल्चर के थ्रू आप देख सकते हैं आपका टॉपिक जिसे आपको प्रिपेयर करना है।
मोनोकल्चर दिए गए विभिन्न कल्चर्स के बारे में। नेक्स्ट फिफ्थ यूनिट के थ्रू पढ़ेंगे आप fish products and fish diseases पर बेस्ड टॉपिक, और इसी को आपको प्रिपेयर करना है। तो इस तरह से ये था 5 यूनिट फिशरी बायोलॉजी के लिए, अगर आप पेपर फोर्थ सेमेस्टर 9th के लिए चूज़ करते हैं तो। नेक्स्ट अगर आप fourth paper of 9th semester topic choose करते हैं बायोलॉजी ऑफ पैरासाइट्स, तो उसके लिए आपको दिए गए सिलेबस को प्रिपेयर करना होगा। फर्स्ट है नेमाटोडा एंड ऑर्थोपोडा को यूनिट फर्स्ट में आपको पढ़ना है। इसके इंट्रोडक्शन पर, इन, इनके इंट्रोडक्टरी पार्ट पर दिए गए इन टॉपिक्स को प्रिपेयर करना होगा फर्स्ट यूनिट से। नेक्स्ट यूनिट सेकंड से आपको प्रिपेयर करना है फैमिली पर बेस्ड क्वेश्चन। यहाँ पर 3 फैमिली दी गई हैं। थर्ड यूनिट से प्रिपेयर करना है टेक्निक्स इन निमेटोलॉजी, कौन कौन सी टेक्निक्स यूज़ की जाती है, प्लांट निमेटोड्स रिलेशनशिप। तो इस तरह से थर्ड यूनिट से दिया गया ये सिलेबस था। एंड फोर्थ यूनिट से आपको पढ़ना है एकेंथोसिफेला के बारे में, एकेंथोसिफेला के बारे के क्लासिफिकेशन ऑर्गेनाइजेशन पर बेस्ड क्वेश्चन होंगे। एंड लास्ट है फिफ्थ यूनिट से पढ़ना है मेडिकली इंपॉर्टेंट इंसेक्ट कौन कौन से होते हैं जिनसे हमें मेडिकली इंपॉर्टेंट प्रोवाइड किया जाता है, इनका क्या इम्पोर्टेंस है मेडिकल फील्ड्स में। तो फिफ्थ यूनिट से ये था syllabus for this semester 9th of MSc zoology Mahatma Jyotiba Phule Rohilkhand University के लिए। आशा है इस वीडियो के थ्रू आपको आपके 9th semester का सिलेबस क्लियर हो गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के एमएससी जूलॉजी के फोर्थ सेमेस्टर के सिलेबस को कवर करते हुए। Till then stay happy, stay connected. Thank you for watching this video guys.